नमस्कार, TV20 NEWS में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। कोरोना के बढ़ते ग्राफ को देखते हुए आप अपना ख्याल रखें। अब रुख करते हैं खबरों की तरफ।
लखनऊ से ये बड़ी खबर कही जाएगी, जहां सपा प्रवक्ता ने ट्वीट के जरिए भाजपा नेता और राज्यसभा सांसद पर गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि कोरोना काल में भी भाजपा के राज्यसभा सांसद के बेटे की अय्याशी में कोई कमी नहीं आई। राज्यसभा सांसद के बेटे ने सात लाख रुपए देकर थाईलैंड से कॉलगर्ल बुलाई थी, जो संक्रमण हुई थी और इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। लखनऊ कमिश्नरेट पुलिस अब खंगाल रही है तार की आखिर कैसे चल रहा विदेशी कॉलगर्ल का नेटवर्क। पुलिस राजस्थान के ट्रेवल एजेंट की तलाश में, लेकिन राजधानी में अपनी अय्याशी के लिए बुलाने वाले राज्यसभा सांसद और व्यवसायी का बेटा अभी भी पुलिस की जद से बाहर है। दस दिन तक कॉल गर्ल थी लखनऊ में मौजूद, लेकिन संपर्क में आने वाली का पुलिस अब पता लगा रही है। कॉल गर्ल को लखनऊ बुलाने वाले भाजपा के राज्यसभा सांसद के बेटे से अभी तक कोई पूछताछ नहीं हुई है। पहला सवाल यह है कि आखिर लॉकडाउन के बीच वो भारत कैसे आई। वही एक अखबार में प्रकाशित रिपोर्ट के मुताबिक ये महिला एक कॉल गर्ल थी, जिसे दस दिन पहले लखनऊ के एक बड़े बिजनेसमैन के बेटे ने लाखों रुपए खर्च करके थाईलैंड से बुलाया था, लेकिन दो दिन बाद ही वह बीमार पड़ गई तो उसे लोहिया अस्पताल में ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई। फिर पुलिस ने लखनऊ में उसकी सहयोगी एजेंट सलमान की मौजूदगी में अंतिम संस्कार करा दिया। इसी सलमान के सहारे वो भारत आई थी। लखनऊ पुलिस अब सलमान से विदेशी महिला की भारत आने की वजह के बारे में पूछताछ कर सकती है। पुलिस ने बताया कि महिला अट्ठाईस अप्रैल को लखनऊ पहुंची थी। तबीयत बिगड़ने के बाद उसे अस्पताल ले जाया गया। वहां इसी बीच थाई थाई दूतावास का कहना है कि उसके अधिकारी इस मामले को लेकर मृतका के परिजनों और लखनऊ पुलिस के संपर्क में है।